आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पढ़ाने वाला हूं यवन राजा मिनांडर और बौद्ध साधु नागसेन के मध्य हुए शास्त्रार्थ के बारे में। पाली साहित्य में एक ग्रंथ है जिसका नाम है मिलिंद प्रश्न या Milindapanho. इतिहास में इस ग्रंथ की बहुत चर्चा की जाती है। एक यवन राजा मिनांडर ने उस समय के सभी साधुओं को शास्त्रार्थ में पराजित कर दिया था। जब उसका मुकाबला नागसेन से हुआ तो वह पराजित हो गया था। नागसेन ने मिनांडर के सभी प्रश्नों के जवाब बड़ी सरलता के साथ दिए थे। तो वो कौन-कौन से प्रश्न थे जो मिनांडर ने नागसेन से पूछे थे और नागसेन ने उनका बड़ी सरलता के साथ जवाब दिया था। जैसे पवित्र धर्म क्या है, ये मिनांडर ने नागसेन से पूछा था। क्या हमारे अंदर कोई आत्मा होती है? क्या भगवान बुद्ध परम श्रेष्ठ हैं? समुद्र को समुद्र क्यों कहा जाता है? क्या भगवान बुद्ध को आपने देखा है? क्या भगवान बुद्ध का कोई गुरु था? इस तरह से मिनांडर ने नागसेन से बहुत सारे प्रश्न पूछे थे। इस वीडियो में मैं सभी प्रश्नों की तो चर्चा नहीं कर पाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा। जो प्रमुख प्रश्न हैं उनकी चर्चा मैं इस वीडियो में करने वाला हूं। मैं यकीन से कह सकता हूं कि अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Milindapanho ग्रंथ की। देखिए यहां पर मिलिंद का मतलब क्या है? मिलिंद का मतलब है मिनांडर और पन्हो का मतलब है प्रश्न, क्योंकि पाली भाषा में प्रश्न को पन्हो ही कहा जाता है। Milindapanho मूल रूप से पाली भाषा में लिखा गया एक प्रसिद्ध ग्रंथ था, परंतु इसके लेखक के बारे में चर्चा नहीं की गई है। इसको आपको याद रखना है कि Milindapanho ग्रंथ किसने लिखा था, इसकी चर्चा नहीं की गई है। पाली साहित्य में Milindapanho ग्रंथ को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इस ग्रंथ की एक प्रति चीन के तीर्थयात्री अपने यहाँ चीन ले गए थे। इसका चीनी भाषा में भी अनुवाद किया गया था Milindapanho ग्रंथ का। 1937 में पाली भाषा से हिंदी में अनुवाद जगदीश कश्यप के द्वारा किया गया था। किसका? Milindapanho ग्रंथ का। और जो हिंदी में अनुवाद है वही मैं आपको इस वीडियो में पढ़ा रहा हूं। अब बात करते हैं मिनांडर के इतिहास पर। मिनांडर के जो नाम मिलते हैं वो कई नाम मिलते हैं। जैसे मिलिंद तो कहाँ लिखा हुआ है, ये पाली साहित्य में मिलेगा आपको। और सिक्कों पे मनेन्द्रु, मनेन्द्रस इस तरह के नाम मिलेंगे। कुछ किताबों में और अलग नाम भी मिलते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे प्रमुख नाम लिखे हुए हैं, जैसे मिनांडर, मिलिंद, मनेंदर या मनिंदस।
जन्म कहाँ हुआ था मिनांडर का? ये बगराम में हुआ था। ये कहाँ है? ये आधुनिक अफगानिस्तान में है। वंश का नाम क्या था? डेमिट्रियस वंश। और मिनांडर के पिता का नाम था डेमेट्रियस द्वितीय। मिनांडर की जीवन साथी का नाम था अगाथोकिलिया। उत्तराधिकारी कौन था मिनांडर का? स्ट्रेटो प्रथम। शासनकाल संभवतः माना जाता है, देखिए ये निश्चित नहीं है। कुछ इतिहासकार 165 से 140 ईसा पूर्व के मध्य में लिखते हैं, कुछ इतिहासकार 150 से 130 ईसा पूर्व के मध्य में लिखते हैं, कुछ इतिहासकार 155 से 135 ईसा पूर्व के मध्य में लिखते हैं। तो मिनांडर का जो शासनकाल है वो निश्चित नहीं है। मैंने यहाँ पे 160 से 130 ईसा पूर्व वाला लिखा हुआ है। मिनांडर की राजधानी कहाँ थी? साकल या सगाला में थी। देखिए, साकल या सगाला आधुनिक कहाँ है? आधुनिक पाकिस्तान का जो सियालकोट है उसी को प्राचीन समय में साकल या सगाला कहा जाता था। तो मिनांडर की जो मुख्य राजधानी थी वो सियालकोट में ही थी। और दूसरी राजधानी कहाँ थी? बल्ख में थी, जो कि अफगानिस्तान में है। मिनांडर का जो साम्राज्य है वो इंडो ग्रीक साम्राज्य के नाम से जाना जाता है, जिसकी सीमाएं संभवतः आमू दरिया से लेके गंगा यमुना तक थीं, क्योंकि उसके सिक्के गंगा यमुना तक मिले हैं। मिनांडर को एशिया का संरक्षक भी कहा जाता है। एक बार ये प्रश्न पूछा गया था, इसको आपको विशेष तौर पर याद रखना है। मिनांडर को योग, न्याय, गणित, संगीत, चिकित्सा, इतिहास, ज्योतिष, तर्क आदि का अच्छा ज्ञान था। मिनांडर को शास्त्रार्थ करना अत्यधिक पसंद था। मिनांडर ने अनेक भारतीय साधुओं को शास्त्रार्थ में पराजित किया था। साधु संत मिनांडर से बहुत घबराते थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि मिनांडर आएगा और कुछ ना कुछ पूछेगा, अगर सवालों के जवाब नहीं दे पाए तो बुरा भला कह के चला जाएगा। इसीलिए साधु संत मिनांडर से बहुत घबराते थे शास्त्रार्थ करने में। किसी अज्ञात व्यक्ति के द्वारा लिखी गई पुस्तक Periplus of the Erythraean Sea में भी मिनांडर का उल्लेख किया गया है, जिसमें कहा गया है कि यवन राजा मिनांडर के सिक्के भड़ौच, जो कि गुजरात में है, के बाजार में खूब चलते थे। Periplus of the Erythraean Sea का लेखक 80 ईस्वी के आसपास हिंद महासागर की यात्रा पे आया था। तो आपको ध्यान रखना है कि मिनांडर का उल्लेख कहाँ पे किया गया है? Periplus of the Erythraean Sea नाम की एक बुक है, उसमें किया गया है। और इस बुक की रचना किसने की थी, इसके बारे में इतिहासकारों के पास कोई जानकारी नहीं है।
मिनांडर के अभी तक 22 सिक्के प्राप्त हुए हैं, जिसमें 8 सिक्के ऐसे हैं उनमें मिनांडर की शक्ल भी है। मिनांडर के सिक्कों में एक तरफ ग्रीक भाषा में वैसिलियोस सोटेरोस मिनाद्रू और दूसरी तरफ पाली भाषा में महरजस तदतस मिनंद लिखा हुआ है। मिनांडर के कुछ सिक्के ऐसे प्राप्त हुए हैं जो अन्य सिक्कों से बहुत अलग हैं, जिन पर बौद्ध धर्म का प्रधान चिन्ह धर्म चक्र बना हुआ है। एक तरफ ग्रीक भाषा में वैसिलियोस दिकायु मिनाद्रू और दूसरी तरफ पाली भाषा में महरजस धम्मिकस मनिंदस लिखा हुआ है। मिनांडर के इन्हीं सिक्कों से उसके बौद्ध धर्मी होने का पता चलता है। पाली ग्रंथ मिलिंदपन्हो में लिखा हुआ है कि यवन राजा मिनांडर ने अपने अंतिम समय में राजसत्ता का त्याग करके बौद्ध भिक्षु का जीवन व्यतीत करना प्रारंभ कर दिया था। यह बात बिल्कुल सही है कि मिनांडर ने अपने अंतिम समय में अपनी राज्य सत्ता को त्याग दिया था और एक बौद्ध भिक्षु का जीवन जीना शुरू कर दिया था, क्योंकि इस बात की चर्चा अनेक इतिहासकारों ने की है। ग्रीक दार्शनिक और इतिहासकार प्लूटार्क ने लिखा है कि मिनांडर न्यायप्रिय, विद्वान और जनप्रिय राजा था। मिनांडर की मृत्यु के बाद उसके अवशेषों पर बड़े-बड़े स्तूपों का निर्माण करवाया गया था। स्तूपों का मतलब है कि मिनांडर बौद्ध धर्म का अनुयायी था, क्योंकि बौद्ध राजाओं के ही स्तूप बनवाए गए हैं। जैसे कनिष्क ने अपना स्तूप कहाँ पे बनवाया था? पेशावर में बनवाया था, जो कि आधुनिक पाकिस्तान में है, जिसकी चर्चा हुएनसोंग ने अपने यात्रा विवरण में की है। मिनांडर की मृत्यु संभवतः 130 ईसा पूर्व के आसपास हुई थी। देखिए, ये संभवतः है, निश्चित नहीं है, क्योंकि इतिहासकारों ने 130 ही लिखा हुआ है। अब बात करते हैं नागसेन के इतिहास पर। अभी मैं बात कर रहा था मिनांडर के इतिहास पर। जो प्रमुख जानकारी थी मिनांडर के बारे में वो मैंने आपको बताई है। अब थोड़ी नागसेन के बारे में बात करते हैं। नागसेन का जन्म संभवतः पंजाब के कजंगल गांव में हुआ था, परंतु मान्यताओं के अनुसार नागसेन का जन्म हिमालय पर्वत की तलहटी में बसे किसी गांव में हुआ था। जन्म निश्चित नहीं है कहां पे हुआ था, मान्यताओं के अनुसार अलग है। और मिलिंद पन्हो जो ग्रंथ में लिखा हुआ है वो पंजाब के कजंगल गांव में लिखा हुआ है। नागसेन के पिता का नाम सोनुत्तर था, जो एक किसान थे।
नागसेन को पंच विद्या का अच्छा ज्ञान था। पंच विद्या के बारे में मैं अपने दो तीन वीडियो में चर्चा कर चुका हूं कि पंच विद्या क्या होती थी। आइए मैं आपको बताता हूं। पंच विद्या में क्या होता था कि सात वर्ष जिन बच्चों की उम्र हो जाती थी उनको पंच विद्या दी जाती थी, जिसमें से जो पहली विद्या होती थी वो शब्द विद्या होती थी और दूसरी होती थी शिल्प स्थान विद्या होती थी, जिसमें कारीगरी सिखाई जाती थी, कुछ यंत्र बनाना सिखाया जाता था बच्चों को। तीसरी जो विद्या होती थी वो चिकित्सा विद्या होती थी। चौथी जो विद्या होती थी वो हेतु विद्या होती थी, जिसमें सत्य और असत्य का ज्ञान सिखाया जाता था बच्चों को। और पांचवी जो विद्या होती थी वो अध्यात्म की विद्या होती थी। इन्हीं को मिला के पंच विद्या के नाम से जाना जाता है। हालांकि इसकी चर्चा मैंने हुएनसोंग वाले वीडियो में भी की थी। नागसेन के पहले गुरु भदंत रोहण थे, जिनके साथ वह हिमालय के रक्षित तल नामक स्थान पर गए थे, जहां पर उन्होंने त्रिपिटक का ज्ञान प्राप्त किया था। त्रिपिटक में कौन-कौन से पिटक आते हैं? सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, ये तीनों आते हैं त्रिपिटक में। नागसेन भदंत रोहन से शिक्षा प्राप्त करने के बाद भदंत अश्वगुप्त के पास गए थे। भदंत अश्वगुप्त नागसेन से बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने क्या किया था कि नागसेन को पाटलिपुत्र के अशोकाराम विहार के प्रमुख आचार्य धर्म रक्षित के पास भेज दिया था। नागसेन की बाकी शिक्षा भदंत धर्म रक्षित के नेतृत्व में पाटलिपुत्र के अशोकाराम विहार में ही पूरी हुई थी। नागसेन जब पाटलिपुत्र की अशोकाराम विहार में थे, तभी उन्हें मिनांडर से शास्त्रार्थ करने के लिए पंजाब से बुलावा आया था। नागसेन ने संघ के जो प्रमुख आचार्य थे उनसे अनुमति ली और सागल, सागल कहें या सियालकोट कहें, क्योंकि आधुनिक नाम सियालकोट है, तो सागल के संख्य मठ पहुंचे। जैसे ही सागल नगर के लोगों को पता चला कि नागसेन राजा मिनांदर से शास्त्रार्थ करने हेतु आए हैं, पूरे नगर में हड़कंप मच गया। इसकी सूचना जब मिनांडर को हुई तो मिनांडर ने क्या किया कि अपने एक विश्वास पात्र मंत्री जिसका नाम दमित्री था उसको संखे मठ भेजा। दमित्री संखे मठ पहुंचा और उसने नागसेन से पूछा, क्या आप राजा से शास्त्रार्थ करने को तैयार हो? नागसेन ने उत्तर दिया, हाँ महाराज, मैं तैयार हूं। दूसरे दिन राजा मिनांडर अपने रथ पर सवार होकर अपने सभी मंत्रियों के साथ संखे मठ पहुंचे, जहां पर दोनों के मध्य शास्त्रार्थ हुआ था। देखिए यहां पर संखे मठ, इसका अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग नाम लिखा हुआ है। किसी ने असंख्य लिखा हुआ है, किसी ने संखो लिखा हुआ है, मैंने यहां पर संख्य लिखा हुआ है। तो ये मठ कहाँ पे था? ये मठ था सागल में, जहां पे मिनांडर की राजधानी थी।
अब बात करते हैं मिनांडर और नागसेन के मध्य जो शास्त्रार्थ हुआ उसमें कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए, तो आइए उन प्रश्नों पर बात करते हैं। मिनांडर ने सबसे जो पहला सवाल पूछा था नागसेन से, वो ये पूछा था, भंते आपका क्या नाम है? नागसेन ने उत्तर दिया था, महाराज मेरा नाम नागसेन है और मेरे सारथी भी मुझे इसी नाम से पुकारते हैं। मिनांडर ने फिर नागसेन से पूछा, भंते ये नागसेन क्या है? क्या नाखून नागसेन है? क्या आपके दांत नागसेन हैं? क्या शरीर की त्वचा, मांस, खून, दिमाग ये सब नागसेन हैं? नागसेन ने उत्तर दिया, नहीं महाराज। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते तो क्या आपका रूप है वो नागसेन है? नागसेन ने उत्तर दिया, नहीं महाराज। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते तो क्या आपके जो संस्कार हैं वो नागसेन हैं? नागसेन ने फिर उत्तर दिया, नहीं महाराज। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते मैं आपसे पूछते पूछते थक गया हूं और अभी तक मुझे ये पता नहीं लगा है कि आखिर नागसेन क्या है। नागसेन ने उत्तर दिया, महाराज क्या आप पैदल चलकर यहां पे आए हैं? मिनांडर ने उत्तर दिया, भंते मैं पैदल नहीं बल्कि रथ से आया हूं। नागसेन ने फिर पूछा, महाराज यदि आप रथ से यहां पे आए हैं तो मुझे बताएं कि आपका रथ कहां है? क्या चक्के, जो रथ में जो चक्के लगे होते हैं पहिए, उनको चक्का कहा जाता है, क्या चक्के रथ हैं? मिनांडर ने कहा, नहीं भंते। नागसेन ने फिर पूछा, तो क्या रस्सियां रथ हैं? मिनांडर ने कहा, नहीं भंते। फिर नागसेन ने पूछा, तो क्या लगाम, जो घोड़ों की लगाम होती है ना, जो रथ में घोड़े लगाए जाते हैं, तो क्या वो लगाम रथ है? मिनांडर ने कहा, नहीं भंते। नागसेन ने फिर पूछा मिनांडर से, तो क्या चाबुक रथ है? जो घोड़ों को मारने वाला चाबुक होता है वो, तो क्या चाबुक रथ है? मिनांडर ने फिर जवाब दिया, नहीं भंते। नागसेन ने फिर पूछा, तो क्या घोड़े रथ हैं? मिनांडर ने फिर से जवाब दिया, नहीं भंते। नागसेन ने फिर पूछा, महाराज मैं आपसे पूछते पूछते थक गया हूं, परंतु मुझे अभी तक ये पता नहीं चला है कि रथ क्या है। सभा में उपस्थित सभी लोग सुने, मैं महाराज से पूछ रहा हूं कि रथ क्या है, तो महाराज उत्तर नहीं दे पा रहे हैं। महाराज क्या आप मेरे प्रश्न का उत्तर दे पाओगे? ये किसने पूछा था? नागसेन ने मिनांडर से पूछा था। मिनांडर ने उत्तर दिया था, भंते ये सारी चीज आधार मात्र हैं, केवल व्यवहार के लिए इसका नाम रथ है।
नागसेन ने कहा, महाराज तो आपने जान लिया कि रथ क्या है। इसी तरह मेरे नाखून, दांत, त्वचा, खून इत्यादि आधार हैं। केवल व्यवहार के लिए इन सब का नाम नागसेन है, परंतु वास्तव में नागसेन नाम का कोई व्यक्ति नहीं है। चलिए मैं आपको और यहाँ पे थोड़ा अच्छे से इसको समझा देता हूँ। मान लो आप ये मेरा जो वीडियो है मोबाइल या Laptop में देख रहे होंगे, जहां तक है आप मोबाइल में देख रहे होंगे। मैं आपसे पूछूं कि ये क्या है तो आप क्या कहेंगे, ये मोबाइल है। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या डिस्प्ले मोबाइल है? नहीं। तो क्या उसकी बॉडी है वो मोबाइल है? नहीं। तो क्या कैमरा मोबाइल है? नहीं। तो क्या माइक मोबाइल है? नहीं। तो फिर मोबाइल है क्या? जितनी चीजों के अभी मैंने यहां पे नाम लिए हैं, जैसे माइक, कैमरा, डिस्प्ले, बॉडी, इन सबको मिला के एक इलेक्ट्रॉनिक आइटम बनता है और फिर उस इलेक्ट्रॉनिक आइटम का एक नाम रखना पड़ता है हमें व्यवहार के लिए। परंतु वास्तव में उस नाम की कोई चीज नहीं है, क्योंकि सारे पार्ट्स अगर आप मोबाइल के अलग-अलग कर दें तो कोई भी व्यक्ति ये नहीं कहेगा कि ये मोबाइल है। कोई कहेगा ये डिस्प्ले है, कोई कहेगा ये स्पीकर है, कोई कहेगा ये, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, उसके अलग-अलग नाम हो जाएंगे। लेकिन सभी को जोड़ के एक डिवाइस बना दिया, फिर उसका नाम रख दिया, और ये नाम केवल व्यवहार मात्र के लिए रखा जाता है। मिनांडर ने फिर पूछा नागसेन से, भंते दुनिया में क्या कोई ऐसी चीज है जो मरने के बाद जन्म ग्रहण नहीं करती है? नागसेन ने जवाब दिया, महाराज कुछ जीव ऐसे हैं जो जन्म ग्रहण करते हैं और कुछ जीव ऐसे हैं जो जन्म ग्रहण नहीं करते हैं। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते कौन से जीव जन्म ग्रहण करते हैं और कौन से जीव जन्म ग्रहण नहीं करते हैं? नागसेन ने जवाब दिया, महाराज जिन जीवों की इच्छाएं अधूरी रह जाती हैं वो जन्म ग्रहण करते हैं और जिन जीवों की इच्छाएं अधूरी नहीं रहती हैं वो जन्म ग्रहण नहीं करते हैं। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते पवित्र धम्म क्या है, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि पवित्र धर्म क्या है, क्योंकि पाली भाषा में धर्म को धम्म लिखा जाता है। नागसेन ने इसका उत्तर दिया कि महाराज ब्रह्मचर्य, शील, श्रद्धा, स्मृति और समाधि ये सभी पवित्र धम्म के मूल आधार हैं और इनको धारण करना ही पवित्र धर्म है। मिनांडर ने नागसेन से फिर पूछा, भंते आप मरने के बाद जन्म ग्रहण करोगे या नहीं? नागसेन ने उत्तर दिया, महाराज मैंने तो पहले ही कह दिया है कि यदि सांसारिक इच्छाओं के साथ मरूंगा तो जन्म ग्रहण करूंगा, अगर सांसारिक इच्छाओं के साथ नहीं मरूंगा तो जन्म ग्रहण नहीं करूंगा।
मिनांडर ने फिर पूछा नागसेन से, भंते, क्या कारण है कि सभी मनुष्य एक ही तरह के नहीं होते हैं? कुछ मनुष्य कम उम्र में ही मर जाते हैं, कुछ मनुष्य अधिक उम्र तक जीवित रहते हैं, कुछ मनुष्य जन्म से ही रोगी होते हैं, कुछ मनुष्य जन्म से ही निरोगी होते हैं, कुछ मनुष्य गरीब होते हैं, कुछ मनुष्य अमीर होते हैं, कुछ मनुष्य बेवकूफ होते हैं और कुछ मनुष्य अत्यधिक विद्वान होते हैं। ऐसा क्यों? नागसेन ने इसका उत्तर दिया था कि महाराज, क्या कारण है कि जंगल में सभी वनस्पतियां एक समान नहीं होती हैं? कोई खट्टी है, कोई नमकीन है, कोई तीखी है, कोई अत्यधिक कड़वी है, ऐसा क्यों? इसका मिनांडर ने उत्तर दिया था कि भंते, मैं समझता हूं कि बीज अलग-अलग होने की वजह से ही ये वनस्पतियां अलग-अलग होती हैं। नागसेन ने कहा, महाराज, इसी तरह सभी व्यक्तियों के कर्म अलग-अलग होते हैं। सभी मनुष्य अपने कर्मों के मालिक हैं। उन्हें अपने कर्मों के अनुसार ही अनेक प्रकार की योनियों में उत्पन्न होना पड़ता है। अपना कर्म ही अपना बंधु है। अपने कर्म से ही लोग ऊंचे और नीचे होते हैं। कोई व्यक्ति अत्यधिक भोग विलास का जीवन जीना शुरू कर दे तो वह अनेक रोगों से ग्रस्त हो जाता है। कोई व्यक्ति बेवजह हत्याएं करना शुरू कर दे तो उसका मन अशांत हो जाता है। प्रत्येक व्यक्ति का अपना कर्म ही निर्धारित करता है कि उसका अगला जन्म कैसा होगा। ये किसने कहा था? ये कहा था नागसेन ने मिनांडर से। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, क्या आपने भगवान बुद्ध को देखा है? नागसेन ने कहा, नहीं महाराज। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, तो क्या आपके आचार्यों ने भगवान बुद्ध को देखा है? नागसेन ने कहा, नहीं महाराज। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, तब तो भगवान बुद्ध कभी इस संसार में पैदा ही नहीं हुए। नागसेन ने कहा, महाराज, आपने या आपके पिता ने सिंधु नदी को देखा है? मिनांडर ने कहा, हाँ भंते। नागसेन ने फिर पूछा, महाराज, क्या आपने या आपके पिता ने सिंधु नदी का उद्गम स्थल देखा है? मिनांडर ने कहा, नहीं भंते। नागसेन ने फिर पूछा, महाराज, तो क्या सिंधु नदी का कोई उद्गम स्थल नहीं है? मिनांडर ने कहा, नहीं भंते, सिंधु नदी का उद्गम स्थल जरूर है, क्योंकि सिंधु नदी है तो उसका उद्गम कहीं ना कहीं होगा। नागसेन ने फिर कहा, महाराज, इसी तरह से मेरे पास जो श्रेष्ठ ज्ञान है वह भगवान बुद्ध के द्वारा दिया गया है। अगर मेरे पास ज्ञान है तो भगवान बुद्ध भी कभी ना कभी रहे होंगे। मिनांडर ने फिर कहा, भंते, क्या भगवान बुद्ध परम श्रेष्ठ हैं? नागसेन ने जवाब दिया, हाँ महाराज।
मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, भगवान बुद्ध कैसे परम श्रेष्ठ हैं? नागसेन ने जवाब दिया, महाराज, जिन व्यक्तियों ने महासमुद्र को नहीं देखा है, क्या वे व्यक्ति ये नहीं जानते हैं कि वह कितना विशाल है, जिसमें अनेक नदियां जाके समाहित हो जाती हैं? मिनांडर ने कहा, हां भंते, जरूर जानते हैं। नागसेन ने कहा, महाराज, इसी तरह जो भिक्खु अरहत को प्राप्त हो गए हैं, वो ये जान सकते हैं कि उनके पास कौन सा ज्ञान है। उनके ज्ञान से भी श्रेष्ठ ज्ञान भगवान बुद्ध के पास रहा होगा, इसीलिए भगवान बुद्ध परम श्रेष्ठ हैं। यहां पर मैं आपको समझा देता हूं, जो साधु सन्यासी होते हैं वो अरहत को प्राप्त हो जाते हैं। अरहत का मतलब है वो सुख दुख का जो चक्र है उससे वो निकल जाते हैं। तो वो लोग ये जान सकते हैं कि भाई मेरे पास कौन सा ज्ञान आ गया है, और वो ये भी जान लेते हैं कि अगर उनसे कोई बड़ा साधु संत है या फिर रहा होगा किसी जमाने में, तो वो ये भी जान लेते हैं कि उसके पास कौन सा ज्ञान होगा। इसी बात की यहां पर चर्चा की जा रही है। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, समुद्र को समुद्र क्यों कहा जाता है? नागसेन ने उत्तर दिया, महाराज, समुद्र में नमक और पानी यानी सम और उदक की मात्रा बराबर है, इसीलिए उसे समुद्र कहा जाता है। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, ये समुद्र का पानी इतना खारा क्यों होता है? मिनांडर ने उत्तर दिया, महाराज, अत्यधिक समय तक एक ही जगह पर पानी भरा रहे तो उसमें खारापन आ जाता है, परंतु समुद्र तो असंख्य वर्षों से भरा है, इसीलिए उसका पानी खारा हो गया है। मिनांडर ने फिर से पूछा, भंते, तो फिर तालाब का पानी खारा क्यों नहीं होता, क्योंकि वो भी एक जगह भरा रहता है? ये प्रश्न बहुत ही अच्छा था मिनांडर का, लेकिन इसका उत्तर सुनिए। नागसेन ने क्या कहा था कि महाराज, तालाब समय समय पर सूखता है और बारिश आने पर फिर भर जाता है, इसीलिए उसका पानी खारा नहीं होता है। मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, क्या भगवान बुद्ध का कोई गुरु था? ये प्रश्न बहुत ही अच्छा है, क्योंकि ये प्रश्न आजकल भी लोगों के दिमाग में है। ये बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं, कमेंट करते रहते हैं, ये बताइए, ये बताइए। तो ये प्रश्न आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। नागसेन ने इसका उत्तर दिया था कि महाराज, भगवान बुद्ध के शुरुआत में अनेक गुरु हुए, परंतु ज्ञान की प्राप्ति के बाद उनका कोई गुरु नहीं हुआ। भगवान बुद्ध ने स्वयं कहा है, ना मेरा कोई गुरु है, ना मेरे समान कोई दूसरा है। देवताओं और मनुष्यों के साथ सारे संसार में मेरा कोई जोड़ नहीं। ये किसने कहा था? ये भगवान बुद्ध ने कहा था।
मिनांडर ने फिर पूछा, भंते, मैंने सुना है कि अलार कलाम भगवान बुद्ध के गुरु थे। नागसेन ने इसका क्या उत्तर दिया था वो सुनिए। महाराज, भगवान बुद्ध ने जब गृह त्याग किया था तब वह एक साधारण व्यक्ति थे। बिल्कुल सही बात है। उस दौरान उन्होंने अलार कलाम से शिक्षा ग्रहण की थी, परंतु अलार कलाम ने कभी भी अपने शिष्यों में उन्हें शामिल नहीं किया था। जब भी वह अपने शिष्यों को शिक्षा देते थे तो भगवान बुद्ध को अपने बराबर में बैठाते थे। अलार कलाम ने भगवान बुद्ध को कभी अपना शिष्य नहीं माना, बल्कि हमेशा उनके साथ मित्र की तरह व्यवहार किया। भगवान बुद्ध को अलार कलाम से जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वह साधारण ज्ञान था, उससे किसी व्यक्ति को बुद्धत्व की प्राप्ति नहीं हो सकती। बुद्धत्व की प्राप्ति के लिए व्यक्ति को अपने अंदर के ज्ञान को खोजना पड़ता है, जो स्वयं भगवान बुद्ध ने खोजा था। इसीलिए उनका कोई गुरु नहीं है। यहाँ पे क्या कहा गया है वो मैं आपको बिल्कुल सरल भाषा में समझा देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। भगवान बुद्ध ने जब गृह त्याग किया था तब वो एक साधारण व्यक्ति थे, उनके पास ज्ञान नहीं था। इसके बाद उन्होंने अलार कलाम से ज्ञान लिया, लेकिन अलार कलाम ने कभी भी उन्हें अपना शिष्य नहीं माना, बल्कि उनके साथ मित्र की तरह व्यवहार किया। और अलार कलाम से जो उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था वो बिल्कुल एक साधारण ज्ञान था। उस साधारण ज्ञान से कोई व्यक्ति बुद्धत्व को प्राप्त नहीं कर सकता है। बुद्धत्व को प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को अपने अंदर का जो ज्ञान है उसको खोजना पड़ता है, जो स्वयं भगवान बुद्ध ने खोजा था। इसीलिए उनका कोई गुरु नहीं है। ये किसने कहा था? नागसेन ने कहा था मिनांडर से। वैसे तो मिनांडर ने नागसेन से बहुत सारे प्रश्न पूछे थे, लेकिन मैंने सभी प्रश्नों की यहाँ पर चर्चा नहीं की है, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने सभी प्रश्नों की यहाँ पर चर्चा नहीं की है। अगर आप कहेंगे, कमेंट करेंगे तो मैं इसका पार्ट टू ला सकता हूँ, उसमें उन प्रश्नों को शामिल कर सकता हूँ। लेकिन एक प्रश्न है, उसको मैंने जानबूझ के यहाँ पर लिखा नहीं है, क्योंकि वो थोड़ा विवादित प्रश्न है, लेकिन उसकी चर्चा मैं जरूर करना चाहूंगा। मिनांडर ने पूछा था नागसेन से, भंते, क्या हमारे अंदर कोई आत्मा होती है? तो नागसेन ने इसका क्या जवाब दिया था वो सुन लीजिए। उन्होंने कहा था कि महाराज, अगर मैं एक दीपक की सहायता से अन्य दीपकों में रोशनी डाल दूं या कहें कि अन्य दीपकों को जला दूं, तो क्या इसमें किसी आत्मा का होना पाया जाता है? तो मिनांडर ने कहा था नहीं, अगर मैं उस दीपक को बुझा दूं तो उसमें से कुछ काला काला धुआं निकलने लगता है, तो क्या वो आत्मा है? मिनांडर ने कहा नहीं। फिर नागसेन ने कहा, महाराज, इसी तरह से ये जो दुनिया है वो चल रही है। मुझे मेरे माता पिता ने पैदा किया है और मैं अपने बच्चों को, फिर वो अपने बच्चों को, फिर वो अपने बच्चों को, इसी तरह से ये संसार चल रहा है।
जो लोग आत्मा में विश्वास करते हैं कि आत्मा होती है, तो किसी मनुष्य की जब हत्या की जाती है तो उसकी हत्या के बाद आत्मा तो जिंदा रहती है, क्योंकि वो तो कभी मरती नहीं है। तो वो आत्मा ये क्यों नहीं बताती कि मेरी हत्या इस व्यक्ति ने की है? और अगर आत्मा होती है तो शरीर के कौन से हिस्से में होती है? जीभ पे होती है, कानों में होती है, आंखों में होती है, नाक पे होती है, कहाँ पे होती है? तो इस वीडियो में मिनांडर का इतिहास, नागसेन का इतिहास और मिनांडर और नागसेन के मध्य जो शास्त्रार्थ हुआ उसके कुछ प्रमुख प्रश्न थे, उनकी मैंने चर्चा की है। तो जो लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Website की लिंक दी गई है, तो वो लोग वहां से जाके अपने नोट्स बना सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।